ये हैं बेसन के मज़ेदार चीले, बहुत सॉफ्ट बनते हैं और इतनी जल्दी बन जाते हैं, झटपट बनते हैं। अगर बहुत ज़्यादा भूख है, ज़्यादा टाइम नहीं है तो फौरी तौर पे आप इसे बना के खा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमने बनाए बेसन के मज़ेदार से चीले। इतने आसान होते हैं और इतनी जल्दी बनते हैं, तो मेरा दिल चाह रहा था, बहुत अरसे से नहीं बनाए थे, मैंने कहा चलो इसको बनाती हूँ। उसके लिए हम बेसन ले लेंगे, जितने आपको तैयार करने हो उस हिसाब से आप बेसन ले लीजिए। और जितना मेरे पास ये बेसन था इसके हिसाब से मैंने इसमें तकरीबन आधा चमचा नमक और आधा चमचा लाल पिसी मिर्च डाली है, क्योंकि हमारे पास चटनी भी मौजूद होगी लाल मिर्च और लहसुन की, जिसके साथ हम इसे खाएंगे। लाल मिर्च और लहसुन की चटनी तो मैं आप लोगों के साथ वैसे ही दूसरी चीज़ों में बना के शेयर कर चुकी हूँ। और इसके लिए यह है कि हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। और अगर आप बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाना चाहते हैं इन बेसन के चीलों को, तो उसमें इतनी मिक़दार में एक चुटकी भर के मीठा खाने वाला सोडा भी शामिल कर सकते हैं। और बेसन का घोल जो है वो हमने इतना पतला रखना है जितना आपको मैं दिखा रही हूँ। इस तरह आप इसको तैयार कर लीजिए। उसके बाद हम चूल्हे पे तवा चढ़ाएंगे। तवे के ऊपर हल्की हल्की चिकनाई लगाएंगे, चाहे ऑयल लगा लें चाहे घी लगा लें, जो भी आप पसंद करें। और फिर हम इस घोल को उसके ऊपर डालेंगे और रोटी की तरह उसको फैला लेंगे। और इसे हल्की आंच पे बनाना है। आहिस्ता आहिस्ता हम चमचे की मदद से इसको लिक्विड को फैलाते जाएंगे। और फिर जब ये एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगा तो फिर हम इसको दूसरी तरफ पलटेंगे। लेकिन ये ख़याल करना होगा कि किनारों के पास से तवे पे ये थोड़ा सा चुपकने सा लगता है, तो हम बहुत इसको प्यार प्यार से आराम आराम से इसको निकालेंगे ताकि ये उसकी तह में चुपके नहीं और आराम से निकल जाए। दूसरी तरफ से भी हम इसको इसी तरह हल्की आंच पे सेक लेंगे। और चाहें तो चंद बूंदे जो हैं वो घी की या तेल की आप इसमें तवे के ऊपर डाल दीजिए। ये देखें बेसन का मज़ेदार सा चीला तैयार हो चुका है। और हम तमाम बेसन को इसी तरह तवे के ऊपर चीले बना बना के इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों इतने बेसन में पांच चीले तैयार हुए हैं और इतने मज़े के लग रहे होते हैं ये, और बहुत जल्दी फ़ौरन बनते हैं। यूँ समझें कि झटपट आप इसको बना के खा सकते हैं। और शुगर वालों के लिए तो बेसन की रोटी, Besan Ke Cheelay, इस तरह की चीज़ें बहुत फ़ायदा करती हैं। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।